नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का जो आप लोग वीडियो को इतना सारा प्यार दे रहे हैं और वीडियो को शेयर कर रहे हैं। तो आज की वीडियो में हम लोग करेंगे प्रैक्टिस सेट अट्ठाईस यूपी पेट के लिए History. तो चलिए बिना देर किए हुए शुरुआत करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की। सबसे पहला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, नंद वंश का संस्थापक कौन था? नंद वंश का संस्थापक कौन था? ऑप्शन ए देखिएगा महापद्मानंद, ऑप्शन बी कालाशोक, ऑप्शन सी घनानंद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, नंद वंश का संस्थापक कौन था? तो महापद्मानंद। और शिशुनाग वंश का अंतिम शासक कौन था? तो नंदीवर्धन था, जिसकी हत्या करके महापद्मानंद ने नंद वंश की स्थापना की, जिसे प्राचीन भारत के इतिहास में हम उसे नंद वंश के नाम से जानते हैं। और एक इतिहासकार है डियोडोरस। डियोडोरस क्या कहता है कि रानी ने पति को मरवा करके प्रेमी को राज दे दिया, क्योंकि इन दोनों के बीच अवैध संबंध थे, नंदीवर्धन के पत्नी और महापद्मानंद के बीच। और कालाशोक कौन है दोस्तों? तो कालाशोक शिशुनाग वंश का दूसरा शासक है, जिसके समय में द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था। घनानंद कौन है? तो नंद वंश का अंतिम शासक है घनानंद। नंद वंश का अंतिम शासक है घनानंद। चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त मौर्य और उसके राजनीतिक गुरु चाणक्य ने मिलकर के घनानंद की हत्या कर दी और मौर्य वंश की स्थापना की। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू देखिएगा, गौतम बुद्ध का पालन पोषण किसने किया? गौतम बुद्ध का पालन पोषण किसने किया? ऑप्शन ए देखिएगा महामाया ने, ऑप्शन बी महाप्रजापति गौतमी ने, ऑप्शन सी यशोधरा ने और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी महाप्रजापति गौतमी। और आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा जाएगा कि गौतम बुद्ध का मौसी कौन है? तो महाप्रजापति गौतमी है। और इनकी माता कौन है? तो महामाया है। इनकी माता महामाया है। आपको याद होगा दोस्तों कुछ समय, गौतम बुद्ध के जन्म के कुछ समय पश्चात यानी एक हफ्ते बाद इनके माता की मृत्यु हो गई, जिससे इनका पालन पोषण इनके इनके मौसी महाप्रजापति गौतमी के द्वारा किया गया था। तो यही क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि गौतम बुद्ध का पालन पोषण किसने किया? तो महाप्रजापति गौतमी ने। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा दोस्तों, हर्यक वंश के किस शासक को कुणिक कहा जाता है? हर्यक वंश के किस शासक को कुणिक कहा जाता है? ऑप्शन ए देखिएगा बिंबिसार को, ऑप्शन बी उदयन को, ऑप्शन सी अजातशत्रु को और ऑप्शन डी है दोस्तों इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी अजातशत्रु। आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है हर एक वंश के किस शासक को कुणिक कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा अजातशत्रु। लेकिन यहीं पर क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए कि हर एक वंश के किस शासक को श्रोणिक कहा जाता है, हर एक वंश के किस शासक को श्रोणिक कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिंबिसार।
आगे देखिए question number four. Question number four है, भारत में किस सूफी सिलसिले को सबसे अधिक लोकप्रियता मिली? भारत में किस सूफी सिलसिले को सबसे अधिक लोकप्रियता मिली? ऑप्शन ए देखिएगा Suhrawardi, option B Chishti, option C Firdausi और ऑप्शन डी नक्शबंदी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी भारत में सबसे अधिक लोकप्रियता चिश्ती सिलसिले को मिली। और आपको हम बताए थे कि ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में, ग्यारह सौ इक्यानवे बानवे ईस्वी में मोहम्मद गोरी के साथ कौन आए थे? तो ख्वाजा मोइनुद्दीन, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भारत आए और अजमेर में बस गए और इन्हीं के द्वारा चिश्ती सिलसिले को आगे बढ़ाया गया। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। देखिएगा क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत में चिश्ती सिलसिले को किसने स्थापित किया? अभी वहीं पे बताएं क्वेश्चन नंबर चार में, भारत में चिश्ती सिलसिले को किसने स्थापित किया? ऑप्शन ए देखिएगा Nizamuddin Auliya, option B Salim Chishti, option C Moinuddin Chishti और ऑप्शन डी हमीमुद्दीन नागौरी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी मोइनुद्दीन चिश्ती। और निजामुद्दीन औलिया कौन है? तो निजामुद्दीन औलियों को दोस्तों कहा जाता है संतों का सुल्तान, संतों का सुल्तान, भूलिएगा नहीं, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और सलीम चिश्ती कौन है? तो सलीम चिश्ती कौन है? तो फतेहपुर सीकरी के एक चिश्ती संत हैं, फतेहपुर सीकरी के एक चिश्ती संत हैं। अकबर इनके प्रति काफ़ी श्रद्धा भाव रखता था और अपने पुत्र जहांगीर को क्या समझता था? तो इनके आशीर्वाद समझता था और इन्हीं के नाम पे अपने पुत्र जहांगीर का नाम सलीम था, जो आगे चलकर जहांगीर हो गया। और मोइनुद्दीन चिश्ती के द्वारा ही क्या किया गया था? तो भारत में चिश्ती सिलसिला का स्थापना किया गया था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, भारत में समुद्री मार्ग की खोज किसने की? भारत में समुद्री मार्ग की खोज किसने की? ऑप्शन ए देखिएगा Columbus, option B Magellan, option C Vasco da Gama और ऑप्शन डी टॉमस मूर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी वास्को डी गामा के द्वारा चौदह सौ अंठानवे ईस्वी, वास्को डी गामा चौदह सौ अंठानवे में भारत आया, चौदह सौ अंठानवे में भारत आया और कहाँ पे उतरा? तो कालीकट नामक स्थान पर उतरा। और वहाँ का शासक कौन था? तो जमोरिन। ये सब आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है, एक काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो वहाँ का शासक कौन था दोस्तों? तो जमोरिन था, जमोरिन, जिसने क्या किया था? तो वास्को डी गामा का स्वागत किया था। तो चौदह सौ अंठानवे में समुद्री मार्ग की खोज किसके द्वारा की गई? तो वास्को डी गामा के द्वारा की गई थी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। देखिएगा क्वेश्चन नंबर सेवन काफ़ी महत्वपूर्ण है और यहाँ से दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वो भी हम आपको बता देंगे वो दो क्वेश्चन कौन महत्वपूर्ण है।
दोस्तों आपके लिए हमारा नया टेलीग्राम चैनल बन चुका है, जिससे आप वहां पे जाकर ज्वाइन कर सकते हैं और जो हम आपको एक क्वेश्चन कराते हैं और वहां पे तुरंत इसका पीडीएफ अपलोड हम कर देते हैं, तो आप पीडीएफ भी आपको प्राप्त हो जाएगा और क्वेश्चन भी, और सभी वनडे एग्जाम से संबंधित वहाँ पे आपको पीडीएफ प्रोवाइड होते रहेंगे। तो आप उसे जाकर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में आपको हम दे देंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत में पोलो खेल का प्रचलन, भारत में पोलो खेल का प्रचलन किया। ऑप्शन ए देखिएगा यूनानियों यूनानियों ने, ऑप्शन बी अंग्रेजों ने, ऑप्शन सी तुर्कों ने और ऑप्शन डी मुगलों ने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी भारत में पोलो खेल का प्रचलन तुर्कों के द्वारा किया गया था। और आपको याद होगा, अगर आप अच्छे से पढ़े होंगे तो कुतुबुद्दीन ऐबक जो गुलाम वंश का क्या था, संस्थापक था, लेकिन वास्तविक संस्थापक कौन है, इल्तुतमिश है। यहाँ पे दो क्वेश्चन बनते हैं, गुलाम वंश का संस्थापक कौन है तो कुतुबुद्दीन ऐबक, और वास्तविक संस्थापक कौन है तो इल्तुतमिश। तो जो गुलाम वंश का संस्थापक कुतुब कुतुबुद्दीन ऐबक था वो क्या कर रहा था, पोलो खेल खेल रहा था और घोड़े की काठी से गिर करके उसकी मृत्यु हो गई। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि किस दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान की मृत्यु पोलो खेलते समय हुई थी, तो याद रखिएगा कुतुबुद्दीन ऐबक की। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। कुतुब मीनार के कार्य को किसने पूरा किया? कुतुब मीनार के कार्य को किसने पूरा किया? मध्यकालीन इतिहास से क्वेश्चन है। ऑप्शन ए देखिएगा, सॉरी मध्यकालीन इतिहास दिल्ली सल्तनत से क्वेश्चन है। ऑप्शन ए देखिएगा Razia Sultan, option B Qutubuddin Aibak, option C Iltutmish और ऑप्शन डी बलबन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number option number C यानी इल्तुतमिश। कुतुबुद्दीन ऐबक नहीं होगा, क्यों नहीं होगा वो हम आपको बताते हैं। क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, कुतुब कुतुब मीनार का कुतुब मीनार के कार्य को किसने पूरा किया तो इल्तुतमिश ने। लेकिन कुतुब मीनार के निर्माण का कार्य किसने किया था? कुतुब मीनार का निर्माण का कार्य किसने किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक। और अभी कुतुब मीनार जब तक पूरा नहीं हुआ था पूरा, उसके पहले ही इसकी मृत्यु हो गई कुतुबुद्दीन ऐबक की। उसके बाद इस कार्य को यानी कुतुब मीनार को पूरा किसने कराया? इल्तुतमिश कराया। लेकिन इसमें बाद में मरम्मत इसको किसने कराई थी? तो फिरोज शाह तुगलक। अगर ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो इस पर काफ़ी अलर्ट रहिएगा। बलबन कौन है? तो बलबन हम जब आपको पढ़ाएंगे, बलबन हम जब आपको हमारा वीडियो भी आप देख सकते हैं यूट्यूब पे पढ़ा हुआ है, तो वहाँ से आपको बलबन के बारे में काफ़ी डिटेल्स मिल जाएगी। बलबन ने क्या किया था? तो ईरानी परंपरा, माफ़ करिए दोस्तों एक सेकंड, बलबन ने क्या किया था? तो सजदा और पैबोस, सजदा क्या हो रहा है, सिजदा और पैबोस की स्थापना की। तो वहाँ पे हम आपको डिटेल्स बताएं, सिजदा क्या है, पैबोस क्या है, शासक के पैरों को चूमना, आगे से झुककर सलाम करना। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष थी। ऑप्शन ए देखिएगा Sarojini Naidu, option B Annie Besant, option C Bhikaji Cama और ऑप्शन डी विजय लक्ष्मी पंडित। ये क्वेश्चन हम आपको दूसरी तीसरी बार करा रहे होंगे, इसलिए क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से क्वेश्चन ये ना पूछा जाए तो समझिए कि मज़ा नहीं आएगा आयोग को, तो इसलिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number B Annie Besant. और एनी बेसेंट ने क्या किया था? तो 1917 के 1917 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता की। 1917 के कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता की। और क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जा रहा है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो एनी बेसेंट। लेकिन यहीं पे आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट आयरिश महिला थी। अब प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो सरोजिनी नायडू। और सरोजिनी नायडू ने क्या किया था? सरोजिनी नायडू ने क्या किया था? तो 1925 में 1925 में कांग्रेस के कानपुर अधिवेशन में अध्यक्षता की थी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ। ये देखिएगा क्वेश्चन नंबर 10, नमक सत्याग्रह कब प्रारंभ हुआ? नमक सत्याग्रह कब प्रारंभ हुआ? और यहाँ पे एक थोड़ा सा हमसे मिस्टेक हुई है दोस्तों, माफ़ करिएगा उसके लिए। 1900 यहाँ पे 30 है, 20 नहीं है, 1930 है। तो हाँ ऑप्शन देखिए, नमक सत्याग्रह कब प्रारंभ हुआ? ऑप्शन है देखिएगा 1930, 1930, ऑप्शन बी 1932, ऑप्शन सी 1928 और ऑप्शन डी 1931। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी नमक सत्याग्रह 1930 में प्रारंभ हुआ था गांधी जी के द्वारा अपने 78 चुने हुए अनुयायियों के साथ। और 1932 में क्या हुआ था? तो गांधी और अंबेडकर समझौता हुआ था। और 1928 में क्या हुआ था, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, बारदोली सत्याग्रह हुआ था। और बारदोली सत्याग्रह हुआ था जिसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो सरदार वल्लभ वल्लभ भाई पटेल ने की थी। और बारदोली की महिलाओं के द्वारा वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी गई, जो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और क्वेश्चन आपसे पूछा भी जाता है। और 1931 में क्या हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता हुआ था 5 मार्च 1931 को, 5 मार्च 1931, जिसे दिल्ली समझौता के नाम से जाना जाता है। तो कैसा लगा क्वेश्चन दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और टेलीग्राम चैनल को हमारे ज्वाइन कर लीजिएगा। और मिलते हैं हम हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।